हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल PrakashLLB में। दोस्तों, अगर आपने भी अपनी एलएलबी की डिग्री कंप्लीट कर दी है और अपने स्टेट बार काउंसिल में अपना रजिस्ट्रेशन भी कर दिया है तो आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। अब दोस्तों, ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन की डेट यहाँ पे आ चुकी है और आप अपना रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं और पूरे इंडिया में दोस्तों आप अपनी वकालत भी कर सकते हैं। ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन के फॉर्म भरने की जो पूरी प्रोसेस है, ए टू जेड जानकारी है, वो आपको इस वीडियो में लाइव दिखाएंगे। इस एग्जाम में पास होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप ऑल इंडिया में एडवोकेट की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस फॉर्म को आपको जरूर भरना चाहिए अगर आपने एलएलबी की डिग्री ले ली है। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को। उससे पहले दोस्तों चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। यहाँ पे दोस्तों all India bar examination form भरने के लिए सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर, मोबाइल या फिर किसी भी डिवाइस से कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन हो जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे all India bar examination dot com इस वेबसाइट को सर्च कर लेना है। वेबसाइट सर्च करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का यूजर इंटरफेस ओपन हुए दिखाई देगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए एक लिंक दी गई है, रजिस्ट्रेशन लिंक। तो सिंपल से आपको दोस्तों यहाँ पे रजिस्ट्रेशन लिंक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आप तीन तरीके से यहाँ पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे साइन अप करना होता है। इसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन होना पड़ता है। लॉगिन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे अपना फॉर्म का रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, उसकी जो डिटेल है वो भरनी पड़ती है और डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना पड़ता है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे तीसरे स्टेप में अपना जो पेमेंट है वो भी करना पड़ता है। यहाँ पे दोस्तों आपको डिटेल दी गई है कि आप इस प्रकार से अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे ये जो डिटेल है उसको पढ़ लेना है और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मूव टू नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दूसरा स्टेप यहाँ पे आ जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जो फाइल है उसकी साइज दी गई है और अपनी सिग्नेचर और पासपोर्ट साइज का फोटो है वो किस प्रकार से आपको अपलोड करना है, कितनी एमबी में अपलोड करना है, वो भी डिटेल आपको दोस्तों यहाँ पे दी गई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी प्रकार से आपको अपलोड करना होता है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे फिर से मूव टू नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। वहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आ जाता है। तो आपको यहाँ पे सही तरीके से पेमेंट कर देना है। तो हम यहाँ पे ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन का रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। इसके लिए दोस्तों हम यहाँ पे सिंपल से रजिस्ट्रेशन नाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। वहां पर क्लिक करते दोस्तों आपके सामने ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन का फॉर्म ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, नेम इन फुल में आपने जब अपने स्टेट बार एग्जामिनेशन में अपना रजिस्ट्रेशन किया था उसमें जो भी नाम, जैसा भी नाम दिया गया है वैसा ही नेम आपको यहाँ पे टाइप करना है। सही से नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे कैटेगरी में कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी आपकी कैटेगरी है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देनी है। इसके बाद जेंडर में अगर आप पुरुष है तो मेल को सिलेक्ट करेंगे, महिला है तो फीमेल को सिलेक्ट करेंगे और अन्य है तो ट्रांसजेंडर को ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों अगर आपके शरीर में कोई भी डिसेबिलिटी है, विकलांगता है तो आपको येस के ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है, अगर नहीं है तो नो के ऑप्शन पर सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद एनरोलमेंट नंबर, आपने अपने स्टेट बार में जो एनरोलमेंट किया है उसका एक एनरोलमेंट नंबर आता है, वो दोस्तों आपको यहाँ पे सही तरीके से टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे state bar council enrolment with, तो आपने जहाँ से भी अपने स्टेट में जो एनरोलमेंट किया है वो स्टेट का आपको यहाँ पे सिलेक्शन करना होता है। तो सिंपल से सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपने जिस भी स्टेट से अपना बार एग्जामिनेशन का रजिस्ट्रेशन किया है वो आपको यहाँ पे स्टेट को सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कैंडिडेट टाइप का एक ऑप्शन दिया गया है, तो आपको सिंपल से सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों अगर आप पहली बार अपना एग्जाम दे रहे हैं तो फ्रेश के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और दूसरी बार अपना एग्जाम दे रहे हैं तो रिपीट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो हम फ्रेश है तो हम फ्रेश के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ में अपना डेट यहाँ पे टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे मोबाइल नंबर दिया गया है, आपको यहाँ पे दोस्तों सही तरीके से अपना जो मोबाइल नंबर है वो टाइप करना है। इसके बाद अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर, आपको यहाँ पे दूसरा कोई मोबाइल नंबर भी टाइप कर देना है सही तरीके से। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक अपनी ईमेल आईडी देनी होती है जो सही तरीके से वर्क कर रही है वो ईमेल आईडी दोस्तों आपको यहाँ पे दे देनी है। यहाँ पे दोस्तों सभी डिटेल फिल हो जाने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल से कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। वहां पर जब दोस्तों आप क्लिक करते हैं तो आपने जो मोबाइल नंबर टाइप किया है वो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक ओटीपी मैसेज दिया जाता है। वो ओटीपी मैसेज दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना होता है। तो सबसे पहले आपके मोबाइल में जो भी ओटीपी आया है दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और यहाँ पे दोस्तों आपके ईमेल आईडी में जो भी ओटीपी आया है वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपल से कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। वहां पर क्लिक करते दोस्तों आपके सामने यहाँ पे ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन का जो आपने रजिस्ट्रेशन किया है उसकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे ओपन हो जाती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपने जो भी रजिस्ट्रेशन किया है उसकी पूरी डिटेल आपके सामने यहाँ पे ओपन हो चुकी है। और आपको दोस्तों यहाँ पे सिंपल से नीचे आ जाना है। नीचे दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपल से कोई भी यहाँ पे चेंजेस करने की जरूरत नहीं है, आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी बेसिक डिटेल को टाइप करना होता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे अपने मदर नेम को टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपने फादर का पूरा नेम सही तरीके से टाइप कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आपको यहाँ पे अभी रहते हैं उसका एड्रेस आपको यहाँ पे टाइप करना होता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप अपना गांव और तहसील को टाइप करेंगे और यहाँ पे दोस्तों नियर में आपका जो रेलवे स्टेशन है वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और आपकी सिटी डिस्ट्रिक्ट को दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है और आपको यहाँ पे अपना स्टेट सिलेक्ट कर देना है और यहाँ पे आपका पिन कोड को टाइप करना है। तो आप जहाँ पे भी रहते हैं और आपका करंट एड्रेस दोनों सेम है तो आपको यहाँ पे सिंपल से सेम इस एड्रेस पर क्लिक कर देना है। तो आपको दोनों एड्रेस टाइप करने की जरूरत नहीं है, सेम टू सेम एड्रेस यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे दोस्तों आपको यहाँ पे अदर डिटेल को टाइप करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो आप किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं वो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे टेस्ट सेंटर को सिलेक्ट करना है। आपका नियर जो भी सेंटर है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना होता है। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और हमारा जो सेंटर है वो दोस्तों हम यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे दूसरा भी सेंटर आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है। तो दूसरा भी सेंटर दोस्तों हम यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं। जहाँ पे भी हम एग्जाम देना चाहते हैं वो सेंटर आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना होता है। यहाँ पे दोस्तों हमारा दूसरा भी सेंटर सिलेक्ट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे तीसरा सेंटर भी सिलेक्ट करना होता है। तो आपको सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे अपना जो भी तीसरा सेंटर सिलेक्ट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों सभी डिटेल फिल हो जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिया गया है सेव एंड कंटिन्यू, वहां पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपकी बेसिक डिटेल कंप्लीट हो चुकी है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे एजुकेशन डिटेल को कंप्लीट करना होता है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपनी एजुकेशन डिटेल में आपने जहाँ से भी अपनी दसवीं पास की है उसका जो भी स्कूल था वो दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है, वो बोर्ड आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सब्जेक्ट में ऑल सब्जेक्ट लिख देने हैं। अब दोस्तों आपने दसवीं जहाँ से भी पास की थी, जिस साल में पास की थी दोस्तों साल आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आपके दसवीं में जो परसेंटेज आई थे वो परसेंटेज आपको यहाँ पे सही तरीके से लिख देने, टाइप कर देना है। आपको यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होता है। तो अपलोड करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी जो दसवां के मार्कशीट होती है वो मार्कशीट पीडीएफ फॉर्मेट में कर लेनी है, वो भी एक एमबी से अंदर होनी चाहिए। तो चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और जहां से भी आपकी पीडीएफ पड़ी हुई है वो पीडीएफ दोस्तों दसवीं की सिलेक्ट कर देनी है और ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपल से अपलोड कर देनी है आपकी जो दसवीं की मार्कशीट है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से आपको बारहवीं को टाइप कर देना है। बारहवीं जहाँ से भी पास की है वो स्कूल का नाम टाइप कर देना है और जो भी बोर्ड है आपका जो आपने बारहवीं पास की है वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। बारहवीं में जो भी सब्जेक्ट थे वो सब्जेक्ट आपको यहाँ पे टाइप करना है। जो भी साल में आपने बारहवीं पास की है वो बारहवीं दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप कर देने हैं। बारहवीं में जो भी टक्के आए हैं, जो भी परसेंटेज आए हैं वो दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। और इसी प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पे अपने बारहवीं की मार्कशीट को भी अपलोड करना होता है, सिंपल से अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे ग्रेजुएशन की मार्कशीट आपने बी ए, बी कॉम या बी एस सी जो भी किया है वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। जिस भी कॉलेज से किया है दोस्तों कॉलेज आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। और यूनिवर्सिटी आपने जो भी यूनिवर्सिटी से आपने B A, B com, B S C किया है वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है।
और जो भी आपका मेन सब्जेक्ट था, जो भी सब्जेक्ट आपने पढ़े हो वो सब्जेक्ट आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। और दोस्तों आपने जिस भी साल में अपने बीए को पास किया है वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और अपने परसेंटेज को दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे फिर से आपकी जो मार्कशीट है बीए की अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके अपलोड कर देनी है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी जो एलएलबी की डिग्री है उसका मेंशन आपको यहाँ पे करना होता है। तो सिंपल से सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपने जो तीन साल की एलएलबी की डिग्री ली है तो तीन साल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और पाँच साल की एलएलबी की डिग्री ली है तो पाँच साल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो सिंपल से दोस्तों आपको यहाँ पे तीन साल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका जो कॉलेज था वो दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है। यूनिवर्सिटी दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है और जो भी एलएलबी के सब्जेक्ट है वो यहाँ पे टाइप कर देना है और यहाँ पे दोस्तों आपको साल को सिलेक्ट कर देना है जब आपने एलएलबी की डिग्री पास की थी वो साल। एलएलबी में जो परसेंटेज आई है वो दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है। अब दोस्तों आपने जो एलएलबी की डिग्री पास की है उसका मार्कशीट आपको यहाँ पे सही तरीके से अपलोड कर देना है। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है सही तरीके से। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपल से सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा एजुकेशन डिटेल भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब आपके सामने आ चुका है डॉक्यूमेंट अपलोड का पेज। यहाँ पे दोस्तों आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका जो फोटोग्राफ्स है, पासपोर्ट साइज का फोटो है, आपने अपने एडवोकेट ड्रेस में जो भी पासपोर्ट साइज का फोटो खिंचवाया है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना होता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका फोटो जहाँ पे भी पड़ा हुआ है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है और सिंपल से दोस्तों आपको यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे एक एरर दिया गया है, आपका फोटो यहाँ पे ये जो पिक्सल में लिखा हुआ है उस पिक्सल में फोटो नहीं है तो यहाँ पे फोटो अपलोड नहीं हो पाएगा। तो सबसे पहले आपको ये फोटो बना लेना है, उसके बाद ही आपको यहाँ पे अपना फोटो अपलोड करना है। इसी तरह दोस्तों आपको यहाँ पे अपना सिग्नेचर का फोटो अपलोड करना है। तो आपको चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका सिग्नेचर का फोटो जहां पे पड़ा हुआ है उसको सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा सिग्नेचर का फोटो अपलोड हो चुका है। अब दोस्तों आपके सामने एक कैटेगरी सर्टिफिकेट का ऑप्शन आ चुका होगा। अगर आप S C, S T, O B C में आते हैं तो आपको यहाँ पे अपना जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना होता है। तो इसके लिए दोस्तों आपको चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका कास्ट सर्टिफिकेट जहां पे भी पड़ा हुआ है उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ओपन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और सिंपल से दोस्तों आपको यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिससे आपका जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो भी यहाँ पे सही तरीके से अपलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा पासपोर्ट साइज का फोटो, सिग्नेचर का फोटो और कास्ट सर्टिफिकेट हमने यहाँ पे अपलोड कर दिया है। इस बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपल से नीचे आ जाना है। नीचे दोस्तों आपको यहाँ पे डिस्क्लेमर दिया हुआ है, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे दूसरा डिस्क्लेमर है वहाँ पे भी आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है।
और सिंपल से दोस्तों आपको यहाँ पे प्रीव्यू एंड सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। वहां पर क्लिक करते दोस्तों आपके सामने यहाँ पे अपनी पूरी डिटेल ओपन हो जाती है। इस डिटेल को आपको यहाँ पे एक बार सही तरीके से चेक कर लेना है और उसके बाद ही आपको यहाँ पे आगे जाना है। और उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे सिंपल से मेक पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपल से ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा पेमेंट पेज ओपन हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे जो पेमेंट है वो पच्चीस सौ रुपए है। अगर आप जनरल कैटेगरी में आते हैं तो आपकी जो पेमेंट है वो दोस्तों तीन हजार पचास रुपए होती है और आप S C S T OBC में आते हैं तो आपको यहाँ पे पच्चीस सौ रुपए की पेमेंट करनी पड़ती है। तो यहाँ पे दोस्तों हम पेमेंट करेंगे तो उसके लिए हम यहाँ पे मेक पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे दोस्तों हमारा मोबाइल नंबर टाइप कर देंगे और हमारी ईमेल आईडी को हम यहाँ पे टाइप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे प्रोसेस के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। वहां पर क्लिक करते ही आपके सामने पेमेंट के अलग-अलग मोड यहाँ पे ओपन हो जाते हैं। आप जिस भी प्रकार से पेमेंट करना चाहते हैं उसको हम यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम फोन पे के माध्यम से पेमेंट करेंगे तो सिंपल से फोन पे के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और हमारा यूपीआई आईडी जो है वो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों आपका यूपीआई को टाइप हो जाने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल से पे नाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपका जो पेमेंट है वो वेरीफाई हो रहा है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कंटिन्यू एंड पे के ऑप्शन पर क्लिक करना है और दोस्तों आपके मोबाइल फोन में जो आपकी फोन पे की एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है और उसमें आपका जो पेमेंट है वो दिखाएगा, उसको आपको अलाउ कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा जो पेमेंट है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। आपके सामने कुछ इस प्रकार का स्टेटस ओपन हुए दिखाई देता है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पेमेंट रिसिप्ट, आपने जो पेमेंट किया है उसकी रिसिप्ट यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको ये पेमेंट रिसिप्ट दिखाई दे रही है, इसकी प्रिंट आउट आपको यहाँ पे ले लेनी है। तो हम इसको सेव कर देते हैं प्रिंट आउट को। तो दोस्तों आप भी इसी प्रकार से घर बैठे ही आप अपने मोबाइल फोन से, लैपटॉप से या फिर किसी भी डिवाइस से ये जो ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन है उसका फॉर्म भर सकते हैं और इसी प्रकार से आपको कोई भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।